राधे राधे मेरे प्यारे भाईयों बेहनों माताओं वाबंधूं आज अधिक मास में मैं आपके लिए लाई हूँ अधिक मास महातम की कथा का आठवा अध्याई बंधूं यदि आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन सभी वीडियो की जानकारी सब से पहले हो सके बंधों वीडियो को पूरे सुने सुनने के बाद कमेंट बोक्स में जै श्री कृष्न भगवान की जरूर लिखें विश्न भगवान की जरूर लिखें बोलो कृष्ण भगवान कीजे विष्णू भगवान कीजे सूची बोले हे तपोधन विष्णू और शिक्रिष्ण के समवाद को सुन संतुष्ट मन नारद नारायन से पुने प्रशन करने लगी नारद बोले हे प्रभो जब विष्णू बैकूर्ट चले गए तब फिर क्या हुआ कहिए आदि पुरुष्ट्रिषन और हरी सूथ का जो समवाद है वह सब प्रानियों को कल्यान कारक है इस प्रकार प्रशन को सुन फिर भगवान बद्री नारायन जगत को आनन देने वाले ब्रियत आख्यान कहने लगे शी नारायन बोले तदंतर विष्णू बड़े प्रसन होकर बैकूंट गए और वहां जाकर हे नारद अधी मास को अपने पास ही बसा लिया अधी मास बैकूंट में वास पाकर अत्यंत प्रसन हुआ और बारहे मासों का राजा होकर विष्णू के सास रहने लगा बारहे मासों में मल मास को श्रेष्ट बना कर विष्णू मन से संतुष्ट हुए हे मुने अनंतर भकतों के उपर कृपा करने वाले भगवान युदिष्ठर और द्रोपति की और देखते हुए कृपा करके अर्जन से यह बोले शी कृष्ण बोले हे ऐशारदूल हमको मालूम होता कि तपो वन में आकर आप लोगों ने दुखित होने के कारण पृर्षोतम मास का आदर नहीं किया व्रिंदावन की श्योभा के नाच भगवान का प्रियेव पात्र पृर्षोतम मास आप वन वास्यों का प्रमास से वैतीत हो गया भीशम, द्रोणाचारे, करण के भै से संत्रस्त मन आप लोगों ने भई और द्वे से मुक्त होने के कारण प्राप्पुर्शोतम मास का ध्यान नहीं किया क्रिशन द्वे पायन व्यास देव से प्राप्त विद्या के अराधन में ततपर, रनभीर, अर्जुन के इंद्रकील परवत पर चले जाने पर उनके व्योग से दुखित आप लोगों ने पुर्शोतम मास को नहीं जाना अब यदि आप यह पूछें कि हम क्या करें तो मैं यही कहूंगा कि भग्य का अवलंबन करो पुर्शों का जैसा अद्रिष्ट होता है वैसा ही सदा भासता है भग्य से उत्पन जो फल है वै अवश्य ही भोगना पड़ता है सुख दुख भै कुशलता इत्यादी भग्य अनुसार ही मुनिश्य को प्राप्त होते हैं अतै अद्रिष्ट पर विश्वास रखने वाले आप लोगों को अद्रिष्ट पर निर्भर रहना चाहिए आप इसके बाद आप लोगों के दुख का दूसरा कारण और बड़ा अच्चरे जनक इतिहास के सहित कहते हैं हे महराज हमारे मुक्ष से कहा हुआ सुनो शी कृष्ण बोले यह भाग्य शालिनी द्रोपदी पुर्व जनम में बड़ी सुन्द्री मेधावी रिशी के घर में उत्पन हुई थी समय वितीद होने पर जब दस वरश की हुई तब क्रम से रूप और लावन्य से युक्त अति सुन्दर और अकर्शक नेत्र से शोभाई मान हुई चातूर गुन से युक्त यह अपने पिता की एक मात्र इकलोती कन्या थी अते चतूर गुन्वती सुन्द्री यह पिता की बड़ी लाडली थी मेधावी ने सदा लड़के की तरह इसे माना कभी भी आनादर नहीं किया यह भी साहित शास्त्र में पंडिता और निती शास्त्र में भी परवीन थी इसकी माता इसकी छोटी अवस्था में ही मर गई थी पिता ने ही प्रसंता पुर्वक पाला पोसा था पास में रहने वाली अपनी सखी के पुत्र पुत्र आदी सुक्ष को देख इसको भी सप्रिहा हुई और तब यह सोचने लगी कि हमें भी यह सुख कैसे प्राप्त होगा गुन और भाग्य का निधी सुख देने वाला पती और सत्पुत्र कैसे होगे इस प्रकार मनोरत विचारती हुई सोचने लगी कि पहले मेरा विवहा उपस्तित था प्रंतु भाग्य ने बिगार दिया अब क्या करने से अत्वा क्या जानने से एवं किस देवता की उपासना करने से या किस मुनी के शरन जाने से अत्वा किस तीरत का आश्य लेने से मेरी मनो कामना पूरन होगी मेरा भग्य कैसा सो गया कि कोई भी पती मुझ को वरन नहीं करता है पंडित भी मेरा पिता मेरे ही दुर्भाक्य से मूरक हो गया है बड़ा अस्चरे है विवहा का समय उपस्थित होने पर भी मेरे समान वर को पिता ने नहीं दिया मैं अपनी सहेली के बीच में प्रमुक हूँ प्रंतु कुमारी होने की कारण पती दुख से पीडित हूँ जैसे मेरी सख्या पती सुख को भोगने वाली है मैं वैसी नहीं हूँ मेरी भाग्यवती माता क्यों पहले मर गई इस परकार चिंता से व्याकुल कन्या मनोरत रूप समुत्र के मोहर रूप जाल में निमगन हो शोग मोहर रूप लहरों से पीडित हो गई इसके पिता मेधावी रिशी भी कन्या दान के लिए कन्या के समान वर ढूणने के हैतू देश-विदेश भ्रहवन करने के लिए निकले प्रन्तु कन्या के अनुरूप वर ना मिलने से अपने मनोरत में निराश हुए कन्या के और अपने भाग्य से कन्या दान रूप संकल्प के पूरण ना होने से देव योग के कारन बड़ा भारीदारूं जर उन्हें आ गया सब अंग ऐसे तूटने लगे जैसे समस्त अंग तूट तूट कर अलग हो जाएंगे और जर की जवाला से व्याकुल हो स्वाश उच्छास लेते महादारूं मूच्छा से मदिरा पान से उन्मत की तरहें पैर लड़ खड़ाते, गिरते, पढ़ते किसी तरहें घर में आए और आते ही प्रित्वी पर गिर पड़े भै से विवल कन्या जब तक पिता को देखने आवे तब तक कन्या को समरन करते हुए मेधावी मुनी मरन आसन हो गए भग्य के केफल स्वरूप बल से एका एक कापने लगे और कन्या दान प्रसंग से उठा जो महुसव था वह जाता रहा तदंतर पहले किये हुए ग्रहिस्त आश्रम धरम के प्रिश्यम के प्रभाव से संसार वासना को त्याग कर भग्वान में चित को लगाते भए उस मुर्मुष मेधावी रिशी ने शिग्रही नील कमल के स्मान श्याम त्रिवली से सुंदर अकृती वाले शिपुर्षोतम हरी का स्मरन किया है रास के स्वामी है राधारमन है प्रिटंड भुजदंड से दूर से ही देवताओं के शत्रुदेत्य को मारने वाले है अतिउग्र दावानल को पान कर जाने वाले हे कुमारी गोपिकाओं के उतारे हुए वस्त्रों को हरने वाले हे श्रीकृष्ण, हे गोबिंद, हे हरे, हे मुरारे, हे राधेश, हे दामोधर, हे दीनानात मुझ संसार में निमगन की रक्षा कीजिए इंद्रियों के विश्वर आपको प्रणाम है इस प्रकार मेधावी के वचनों को दूर से ही सुनकर शी भगवान के दूद, चट, पट, पट, मुकुंद लोक से आते हुए और उसे मरे हुए मुनी को हाथ से पकड़ कर इश्वर के चरन कमलों में ले आए इस प्रकार अपने पिता के प्रानों को निकलता देख मेह कन्या हाहा कार करके रोने लगी और पिता के श्रीर को अपनी गोद में रखकर अती दुख से विलाब करने लगी चील पक्षी की तरहें बहुत देर तक विलाब करके अत्या दुख से विवल हुई और पिता को जिवित की तरहें समझ कर बोली बाला बोली हाई हाई हे पिता हे कृपा सिंदो हे अपनी कन्या को सुख देने वाले मुझे आज किस के पास छोड़कर आप बेकुंट सिधारे हैं हे तात पित्रहीन मेरी कौन रक्षा करेगा आज मेरे भाई बंधू माता आदी कोई भी नहीं है हे तात मेरे भोजन वस्त्र की चिंता कोन करेगा कैसे में रहूंगी इस शुन्य धनी रही निजन वन की दरहें आपके घर में हे मुनिशेष्ट अब मैं मर जाओंगी ऐसे जीने में क्या रखा है हे कन्या में प्रेम रखने वाले पिता हे तात विवहा विधी बिना किये ही आप कहां चले गए हे तपोनिधे अब यहां आए और अम्रित के समान मधूर भाशन कीजिए क्यों आप चुप हो गए हे तात बहुत देर से आप सोई हुए हैं अब जागिये ऐसा कहकर आंसु बहाती हुई घड़ी घड़ी कन्या विलाब करने लगी और पिता के मरने से दुखित हुई आरता चील पक्षी की तरह मुक्त कंट से रोने लगी उस लड़की का रुदन सुन उस स्वन में रहने वाले प्रामन आपस में कहने लगे कि इस तपोवन में अत्यंत करुन शबद से कोन रो रहा है ऐसा कहकर सब तपस्विच चुप होकर यह मेधावी रिशी की कन्या का शबद है ऐसा निश्चे कर घबराए हुए हाहा कार करते मेधावी के घर में आए और वहां आकर सब ने कन्या के गोद में मरे हुए मेधावी रिशी को देखा और देखकर उसवन के रहने वाले सब मुनी भी रोने लगे और कन्या की गोद से शव को लेकर फिर शिव मंदिर के पास शमशान पर गए वहां काश्ट की चिता लगा कर विधी से अन्तेष्टी करम कर उसका दहा किया दहा के बाद कन्या को समझा कर सब रिशी अपने अस्तने आश्रम गए इधर कन्या भी धेरे धारन कर यथा शक्ति क्रिया के लिए द्रव्य खर्च करती हुई इस प्रकार पिता की मरन क्रिया को क करके कन्या इसी तपोवन में निवास करने लगी और पिता के मरन रूप दुख अगने से जली हुई रंभा की तरहें व्यथित हुई व्यथित होती हुई एवं बचले के मर जाने से जैसे गव चिलाती है और खाती नहीं दुर्बल होती है वैसे ही ये बाला भी दुखी इती श्री पूरुशोतम मास महात्मे श्री नारायन नारद समवादे कुमारी विलापो नाम अश्टम अध्याए राधे राधे जैश्री क्रिश्ना बंधों यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें आश्यर भी जरूर करें धन्यवाद